मुख में जब छाला हो जाए, मुख के अंदर जब इन्फेक्शन हो, मुख के रोगों के लिए यह एक बहुत दिव्य औषधि है। इसका जो छाल है जो मेरे पास है, ये मेरे हाथ में, इस छाल को इस तरह से आप इसको निकाल लें। निकाल करके लगभग 10 ग्राम ताजी छाल को आप कूट करके और इसको लगभग पानी में 300-400 ग्राम पानी में पका करके थोड़े से उस पानी में चुटकी भर फुटकरी डाल दें और इससे मुख प्रक्षालन करें। यह मुख के दोषों को दूर करने में एक अचूक, अभूतपूर्व और दिव्य औषधि है। इसके अतिरिक्त जैसे कहीं सूजन आती है तो हम इसके छाल को पीस करके और उस शोथ वाली जगह पर लगा लेते हैं, तो शरीर में कहीं भी किसी भी तरह की सूजन है, किसी भी तरह से उसके अंदर दर्द है, उस दर्द में और शोथ में इसके लेप करने से अत्यंत लाभ होता है। और जिनको बार-बार फोड़ा फुंसी होती हो और कई सारे उपाय करने भी ठीक नहीं हो रहे हों और काफ़ी कुछ फोड़ा बाहर निकला हुआ हो, पक भी नहीं पा रहा हो, यदि आप इसके छाल को पीस करके, अच्छी तरह से पीस करके और उस जगह पर अच्छा गाढ़ा मोटा लेप लगा देने से वह फोड़ा या तो पक जाएगा या तो बैठ जाएगा। यह एक बहुत ही दिव्य औषधि है।